हम value check करते बिटा affinity बताने के लिए अब आप कहोगे sir मुझे उसे बड़ा प्यार करता हूं मैं उसे पर उससे कितना प्यार करता हूं quantify कीजिए बहुत करता हूं sir आपको नहीं पता अरे तुम मुझे बताओ quantify कीजिए वैसी तो metals के साथ है यह metals बोल देते हैं कि मेरी affinity काफी जा प्यारे बच्चों कैसे आप सब मैसल समित आपके chemistry educator तो बच्चाच हम बात करने वाले हैं प्रिवर टेबल के previous questions के बारे में जी हां इससे पहले हम अलड़ी बात कर चुके हैं mall concept and atomic structure के previous questions के ऊपर आज इस chapter में क्या बात ही होंगी sir कितने questions करेंगे सारी बात आपके सामने आ बता हूं तो 2022 में आगर आप चेक कर लेंगे एक बार 3 question 2023 में आगर आप जाएंगे 3 question और 2024 में आप जो late list हुआ है again 3 question मतलब यह कहना चाहता है कि भाई 3 question और मरी हलत में 2 question तो आपको देखे जाएगा इस chapter से और 3 question में से 1 question तो confirm आएगा type of oxide के उपर कि आपका given oxide acidic है basic है या amphoteric अपने पास तो 3 में से 1 question का बेटा category आपके सामने आ चुका है that is type of oxide और आप देखेगा बचो पिरवेसर question में 50% question इसी topic के उपर है इनमे से कौन से oxide amphoteric है कौन से acidic है कौन से basic है तो पहले हम उसकी बाद भी आज कर लेंगे topic जब हम question करना जाएंगे लेगिन आपको important topic मेंने पहले highlight कर दिया बाकी तो basic वहीड trend होते हैं आनिशा enthalpy का, electron affinity का उनस प्रकार से लेगिन जो most important area है question वाला वो है type of oxide इस पी हम थोड़ा सा focus करेंगे question के दुरूप, चीक है चलिए तो पहला question आपके सामने आता है, पहला question के अंदर ही, पहला question आपका AAPMT का सवाल है बच्चों, तो last 15 years के question समकर कर रहे हैं, यह आपको पता है बहले से, तो आज के session का first question है और पीरीस का 67th question है, पहला question आपके सामने बच्चों, which of the following is the most basic oxide, सबसे ज़ादा basic, most basic oxide कौन सी है तो again वही question है कि सर type of oxide पैचाने को आगाया है, कैसे पैचानेंगे, तो पहले मेरी बात सुन लो आप ध्यान से, then हम चीजों के अंतर move कर जाएंगे, एक बात सुन लीजे concept क्या होता है, चलिए, सर कैसे है पैचाने कि oxide का nature कैसे है, nature of oxide, तो विटा अगर oxide की बात करेंगे, त तो oxide can be acidic, oxide can be basic, oxide can be amphoteric oxide, और बच्चा, oxide can be neutral, बोलो या सोनो, सर कैसे बोले, वीडियो तो recording form में आएगे, कमेंट कर सकते हैं न भाई, दिमाग तो है, हाँ सर है, फिल, ठीक है सर, acidic, basic, amphoteric and neutral oxide बच्चा, तो एक काम करते हैं, पहले इनको याद करके, खतम करते हैं, पहले इ करते हैं, neutral oxide कौन सी होती है, neutral oxides are formed by non metal, तीनो आपको एक्जाउंब याद रखने है, CO, NO, and N2O, N2O को बोलते हैं, laughing ass, तो CO, NO, और N2O बेटा है, इनको बोलते हैं, अपने पास, neutral oxides, इनके लावा सभी oxides का कुछन कुछ नीचे रहेगा, चाहे वो amphoteric हो, चाहे वो acidic हो, चा कैसे पचानेगे अपने पास, तो बिदेख statement है, generally, generally क्या बोलते हैं, अपने पास, non metal के oxides generally acidic होती है, general statement है, non metal के oxides अपने पास acidic होती है, it is a general statement, और आप क्या बोलते हैं, metal oxides are basic in nature, तो basic oxide के लिए अपने पास metal की oxide होना ज़रूरी है, again generally, then amphoteric में दो बाते बताऊंगा, सारे सवाल amphoteric के within second आपसे निकल जाएंगे, within second, बस सुन लो आप ध्याहन से कि मैं क्या बात कहने वाला हूँ, तो यह हो गया brief job को पहदे से पता होना चाहिए, कि इस acidic oxides are, non metal oxides are generally acidic in nature, metal oxides are basic in nature, and amphoteric की बात अभी सख़ने वाले हैं, और neutral ox oxides तीन होते हैं, CO, NO, और N2O, तो यह वाली बात हम कर चुके हैं, चलिए, अब आजातों में एक एक करके, कि सर, यह वाल oxides कैसे पहचान देंगे, basic तो हो गया idea, कि metal होका तो generally basic होना चाहिए, non metal होका तो acidic होना चाहिए, ऐसा आपने कह दिया, सर, अब एक बाद ध्यान दे यहीजी बचो, एक बाद ध्यान दे लीजी, इसी में, यहीं देख लो आप, suppose आपके पास, metal given है, और metal की आपके पास oxides given है, तो सबसे पहला काम है, उस metal का, उस oxide के अंदर, oxidation number निकालना, अगर वो metal, अगर वो metal, प्लस 2 में है, 1 सी लेलो, प्लस 1 है, प्लस 2 है, या प्लस 3 ह या वो metal, प्लस 4 oxidation number में है, उस oxide के अंदर, या वो metal, प्लस 5 में है, प्लस 6 में है, या प्लस 7 में है, या प्लस 7 में है, यह possibility है, 7 से आपके सामने वैसे भी नहीं आने वाला, manganese, प्लस 7 में आते हैं, आप जानते हैं, potation per magnet के अंदर, तो अगर metal के oxide और metal, प्लस 1, प्लस 2, 3 के अंदर है, तो आप बोलेंगे, कि they will be, अगर metal का ये state है, बेटा, तो आप बोलेंगे, they will be basic oxide, because आप जानते हैं, कि metal oxides basic होती है, और lower state वाली metal oxide basic होती है, जैसे ही oxidation number बढ़ जाएगा, तो metal oxide के अंदर, metal का covalent character बढ़ जाता है, तो उसके वज़े सुसके अंदर, acidic feature आना start हो जाता है, तो higher oxidation number favors the acidic nature of the oxide, though it is a metal oxide, तो अगर metal plus 1 plus 2 plus 3 के अंदर है, oxide के अंदर, तो वो oxide basic oxide हो जाएगे, अगर metal plus 4 के अंदर है, तो आप बंद करके बोल देंगे, कि वो एक amphoteric oxide है, क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, अगर metal plus 4 के अंदर है, आप बंद करके बोलने कि वो एक amphoteric oxide है, तो कोई भी example, जिस में metal plus 4 के अंदर, oxide के अंदर given है, समाच जाएगा कि वो amphoteric है, तो पहला trap amphoteric का यहाँ पिछाता है, फिर metal अगर plus 5 plus 6 plus 7 के अंदर है, चुकि higher state हो चुके है, तो they will be acidic oxide, हमेशा, अब मैं इस हमेशा वाली दूविदग खतम कर देता सबसे पहला काम होता है, सवाल के अंदर, amphoteric है कि नहीं, चेक कर लेना, उसके बाद हम चेक करते हैं, कि acid के basic है, तिखाऊंगा करना, accept amphoteric, इसलिए मैं कहाता कि amphoteric वाली बात को आप अच्छे से सुनेंगे, तर amphoteric के दो नियम है, पहला नियम आपके सामने आ चुका है, क सबसादेव, amphoteric oxide का example हो जाएगा, metal की बात कर रहा हूँ मैं, non-metal की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, metal, metal अगर प्लस 4 के अंदर है, तो example हो जाएगा amphoteric का, सर आपने कहा कि यहाँ भी कुछ amphoteric हो सकते हैं, और इधर भी कुछ amphoteric हो सकते हैं, मैं कहा, तो एक काम करते हैं, इस amphoteric को अलग से एक बार detail में चेक कर लेते हैं, तो ठीक है सर, अगर आप कह रहे हैं, तो एक बार चेक कर लेते हैं, सर, amphoteric बस यह इतनी सी बात है, कैसे पहचान है कि हमारे oxide amphoteric है की नहीं, how to identify a given oxide is amphoteric or not, चली, बहुत चोड़ी सी बात है, कि अगर metal, अगर metal oxide और metal प्लस 4 के अंदर है, अगर metal oxide और metal प्लस 4 के अंदर है, तो वो सरदेव amphoteric होगा, वो oxide हमेशा amphoteric हो जाएगे, second case बंते अपने पास, जनाबय अली, क्या बोला आपने सर, बताओंगे क्या बोला मनियावी, जनाबय अली गाया करे सुना करो वो आसमान के 3335 प्रभू, सर क्या बोला आपने बताओंगे अभी, ट्रिक है, लोजिक है कि identify करने के रही कौन कौन से metal amphoteric हो सकते हैं, तो जनाबय अली, zinc, beryllium, aluminium, gallium, जनाबय अली, गाया करे, सुना करो, सुना फो टिन, क्रोफो क्रोमियम, क्रोमियम, जनाबय अली, गाया करे, सुना करो, वो, वो मिन्स वनेडि सभी, जनाबय अली, गाया करे, सुना करो, वो, आस्मान के सभी, प्रभू, प्रभू मिन्स, लास्ट में आ जाएगा, लेड, पीवी, लेड होता है, मैंतल होता है, ग्रूफ 14 के अलेमेंट, आपको शथ, वीजिबिल्टी ही होगी, यहां देख लो, चेक करोगा फटाफट से स्टेट्स मुझे याद रखने है अपने पास, क्रोमियम प्लस 3 में होगा, तो ही एमफोटेरिक हो सकता है, विरेडियम प्लस 5 के अंदर ही एमफोटेरिक हो सकता है, यह प्लस 3, यह प्लस 3, बस, यह दो ही केस हैं, आपके बास एमफोटेरिक आने के, नोन मेटल्स के अं अगर metal प्लस 4 में है तो हमेशा emphoteric रहेगा इसके अलावा सेकेंड के सिसे बनता है zinc, beryllium, aluminium, gallium, tin, tin के 2 states होते हैं, tin, plus 2, tin, plus 4, दोनों में emphoteric हैं, chromium plus 3 में ही सिर्फ emphoteric है, valium सिर्फ plus 5 में emphoteric है, बाकी तो normal किस बनने वाले हैं, arsenic plus 3 में empho, antimony plus 3 में empho, lead, lead के 2 states बनते हैं, plus 2, plus 4, दोनों में emphoteric, बस, ये है अपने पास emphoteric का पूरा मसाला, सबसे पहला काम है, oxide emphoteric है की नहीं पैचान लो, फिर लगाओ logic, कि अगर metal plus 1, plus 2, plus 3 में है, तो it will be basic, अगर metal plus 5, plus 6, plus 7 में है, तो it will be acidic, एक example लेजिए फटावर्ट से, एकजाम में आ जाएगा सा, TiO2, बताओ क्या है, कौन सी निच्रिक oxide है, acidic है, titanium, metal है, फहली बात तो पतावने चाहिए, कि metal है की नहीं है, हासर metal है, metal है, तो metal plus 4 में, आख बंद करके, बोल देंगे, एमफोटेरिक, बात ही कतम, अगला example, अगर एकजाम में आ जाए, V2O5, इसका निच्रिब बताए, एकजाम खूब आता है वाला, वनेडियम है, इसका oxidation number क्या है, plus 5 is the oxidation number, अब metal plus 5 में है, तो acidic होना चाहिए, लेगिन उससे पहला में चेक करना है, कि यह कहीं एमफोटेरिक तो नहीं है, चेक कर लेते हैं, जनाबे अली गाया करे, सुना करो, वो, वो मिन्स वनेडियम, प्लस 5, वनेडियम प्लस 5 में एमफ वोटेरिक उकसाइड है, जनाबे अली गाया करे, सुना करो, वो आसमान के सभी 3533 प्रभू, अच्छी ट्रिक है, बड़ी काम्याब ट्रिक है, आपको याद होनी चाहिए, चलिए, कोई दिए एक्जाम्म निकाल लीजी आप, सर मुझे एक सवाल और करके बताई है, बढ़ प्लस 6 में है, तो लोजिक के है सर, तो कंसर्ट तो ये कहता है, क्या, कि मैटल अगर 5-6-7 में है, तो वो हमेशा एसिडिक रहेगा, अगर वो एमफो नहीं है, चलिए, सही बात है, अब मुझे बताऊ, सियार प्लस 6, मैटल है, मैटल प्लस 6 में एसिडिक होना चाहिए, बस अगर प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3 में है, बेसिक, एकसेप्ट एमफोटेरिक, मैटल प्लस 4, अलवेज एमफोटेरिक, मैटल प्लस 5, प्लस 6, प्लस 7 में एसिडिक रहेगा, एकसेप्ट एमफोटेरिक, तो पहला काम है, मैटल देखते ही, एमफोटेरिक वाली बात को रट्टा मार लेना, Amphotec तो नहीं है, फिर तो ठीक है, 1, 2, 3 है तो basic, 5, 6, 7 है तो acidic चलिए, please remember this concept और यहां से आपके बहुत सारे questions निकल के आ जाएंगे पहला सवाल, the first question is the first question which or the following is the most basic oxide most basic oxide पूछा है, पहले चख कर लेते कि acidic oxide कौन से basic कौन से फिर most basic विकर निकाल लेंगे, पेलेनियम, सर सेलेरियम तो मेटलोइड है, सेलेनियम मेटलोइड है अपने, अपने स्लेवर्स के according, stable element के अंदर जाएंगे तो 5 element हैं, जो मेटलोइड के अंदर केटिगराइस किये जाते हैं, लिस्ट का वो 5 मेटलोइड का नाम आप मुझे बताएंगे, उसके अंदर silicon नहीं आता है, उसके अंदर boron नहीं आता है मेटलोइड 5 होते हैं, उसमें silicon नहीं आता है, बोरोन भी नहीं आता है, दोनों के दोनों non metal हैं उनके अलावा पांच होते हैं, जो आप मानते हूं वो नहीं है, दियार प्योरली non metal, एंसाडी बोलती है, एंसाडी बोलती है, एंसाडी बोलती है, बोरोन नोन मेटल है तो आप इसमें silicon और बोरोन के लिए किमत आईएगा, इसके अलावा पांच metaloid होते हैं, उसका नाम आप मुझे बता दीजेगा एक तो आपके सामने हैं selenium, arsenic antimony, tellurium और एक और, कौन सा सर, जर्मेनियम चले, बहुत बढ़ी है सर, देखे, अब आजे फटा फट, सवाल क्या था, हाँ, तो selenium है, metaloid है सर, तो metaloid क्या होते हैं सर, पहले मुझे बता हो, selenium metaloid है, वो अच्छी बात है, लेकिन selenium का oxidation में बताइए, सर प्लस चार, अब प्लस चार बोलते कुछ बच्चे क्या बो देखेटिक की मतलब जनाब याली वाली में नहीं आ रहे हैं तो, तो metaloid है, metal तो नहीं है, और जनाब याली में कहीं भी नहीं आ रहा है selenium, तो हमेशे क्या रहेगा, acidic हो जाएगा, it is an acidic oxide, पकड़ पारों मेरी बात को, मज़ा आ रहे है, चली next, aluminium, aluminium metal असर, aluminium metal असर, क्या हो O3, Sb, that is antimony, plus 3 में सर, antimony plus 3 में, है तो ये metaloid, पर क्या ये जनाब याली में आ रहे हैं, हाँ सर आ रहे हैं, सुना करो वो आसमान के सभी, सभी मिन्स, antimony plus 3 में, antimony plus 3 में, amphoteric हो जाएगा, इसलिए पहला चेक करना होते हैं, कि amphoteric है के नहीं, सर, it is amphoteric, bismuth, अरे सर, ये भी तो गल्थ हो गया, हाँ, ये भी गल्थ हो गया, पहले क्या चेक करेंगे, amphoteric है के नहीं, जानाब ये अली, देखो भईया, ऐसे एग्जामें गल्थी होती है, अली मीन्स, अल्यूमिनियम, हाँ, अरे अल्यूमिनियम ते अंफिट देखे नहीं, भाई, कहा दिमाग लगा रहे थे, अल्यूमिनियम, amphoteric है, बिस्मत, बिस्मत, मैटल होता है सर, गुरुप 15 का लास्ट एलिमेंट है, और मैटल प्लस 3 के अंदर है, बिस्मत प्लस 3 के अंदर है, छीक है सर, क्या जनाब ये अली में आ रहे हैं, नहीं आ रहे सर, अगर मैटल 1, 2, 3 में हैं, तो बेसिक होते हैं क्या मैटल प्लस 3 तक आ रहे हैं, आ रहे सर, तो मैटल प्लस 1, मैटल प्लस 2, मैटल प्लस 3 अगर होते हैं, तो बेसिक होते हैं, अगर वो amphoteric नहीं है, तो क्या ये बेसिक है, अब सवाल देख लिजे, पूछा है, most basic oxide कोन से है, मैंने का most basic छोड़ो, एक ही basic oxide है, उसे का आ मान लेजिए, option D is the answer, पर इस सवाल के तो मैंने आपको आने वाले 10 सवाल, इस chapter कंदर, कवर करा दिये, थोड़ा सा, मैंने fast cover किये है, जायर से बात है, बट हो सकता आपने इंक कुछीजों को पहले पढ़ा हो, चीक है, पर मैं ट्राय किये थोड़ा सा आपको एक छोड़ा स आइडिया देने के लिए, otherwise this class will take one hour, इस topic का पढ़ाने हो, बट ठीक, आपको काफी अच्छा आइड़ा मिल जाता है, ऐसी बात में, next ये बचा ये वाला, ऐसे question काफी सारे गीवने, इस chapter कंदर भी, identify the correct order of the size of the following, बट आपसे आइनिक size पूछा गया है, ये सवाल बट आपक तो इसमें concept के वद अशर, इसमें concept के है, in case of ISO electronic, charge check करते हैं, पहली बात तो number of electron, same है, that is ISO electronic, तो charge check कर लेते हैं, जितना क्या जादा negative charge, उतना size यॺएगा, जितना क्या जाता positive Charge रहेगा, जितना क्या जाता positive Charge रहेगा, तो आप जानते हैं, अगर positive Charge बड़ेगा, तो आपका size साइस कम हो जाएगा विकोज आपका नूक्लियर चार्ज इंक्रीज कर जाता है तो दो तिने बाता है हम ए कि बढ़ता है जितना जादा पोजिटिव चार्ज आता है ऐتم पे उतना जादा रहेगा towards the outer electron size contact हो जाएगा, radius कम हो जाएगा ठीक इसके विपरीत, अगर negative charge बढ़ता जाएगा किसी भी आयन पर negative charge बढ़ता जाएगा तो उसका size increase करता जाएगा because उसका nuclear charge कम होता चला जाएगा तो यह relation आपको मैंने सिखा दिया तो अगर आपके पास दो आयन्स है एक आयन A है, एक B है इस पर charge minus 1 है सपूस इस पर charge plus 1 है और दोनों ISO electronic है दोनों में same number of electrons है ऐसा है कहा गया है तो मुझे बताओ किसका atomic size बढ़ा होगा सब दोनों में same number of electrons है तो जिस पर charge negative है उसका size बढ़ा हो जाएगा सपने पास प्रीडिस्को में compare कर रहा हूँ तो यह concept हम लगाते हैं ISO electronic सवाल करने के लिए बच अब calcium plus 2 के पास 18 electrons है potassium plus के पास 18 हो जाएगे argon के पास 18 है chlorine के पास 17 थे, एक ले लिया 18 होगे cellophar के पास 16 थे, दो ले लिया 18 होगे so these are ISO electronic species के example आप क्या निकान ला है जितना ज्यादे negative charge उतना ज्यादा मजा minus 2, minus 1, 0, plus 1, plus 2 option is the answer जितना ज्यादे negative उतना ज्यादा size और बाकि उसके साफे size decrease करता चला जाएगा next question और ऐसे question खूब आने वाले है पहले बतारों में, वीडियो के अंदर ट्राय करना है कि आप से सारे बने next question बच्चो 69th the correct order of decreasing second ionization enthalpy of titanium, vanadium, chromium and manganese second ionization enthalpy की बात किये बच्चो first की नहीं, second की तो titanium की बात करते हैं then हमसे पूछा है vanadium, then chromium, then manganese तो second का मतलब है कि पहले एक electron निकल चुका है तो पहले अगर electron निकल चुका है तो ये ये बन चुका होगा प्लस, और ये बन गया होगा V positive, ये बन गया होगा CR positive, और ये बन गया होगा सबने पास MN positive इनका सरम से पूछा गया है कि what will be the ionization enthalpy order यानि कि पहला निकल चुका है second की बात कर रहा हूँ इसमें से निकान ले हैं आपको electron इसमें से निकान ले हैं, इसमें से निकान ले हैं इसमें से निकान ले हैं, इसमें से निकान ले हैं that is the second ionization energy of these metals तो पहले तो निकल या होगा सर अब इस का में चेक करना है configuration कि इसमें से निकालते है वक्त किसमें difficulty आएगी किसमें जल्दी से निकल जाएगा सबसे पहली बात titanium, radium, chromium, manganese फेल आप बताव यह सब d-block के element है, 3D series के element है sequence wise लिख रखे हैं मैंने trend कहता है कि यहां से यहां जाने पर आपका आयनेशन enthalpy की value increase करती है trend, general trend क्या कहता है on moving from left to right आप जानते हैं कि size decrease करता है और ion sensitive भी बढ़ जाती है same with the d-block तो generally अगर मुझसे कुछ और ना पूशा जाए मुझे कुछ भी ना पता हो तो मैं क्या बोलूँगा manganese के enthalpy जादा होनी चीए then chromium, then vanidium, then titanium ठीक because trend वही कहता है इस trend को कई बार बीच में exception वाली बात आप कर लेते हो because आप half filled या fully filled electronic configuration की बात कर लेते है तो सरब वो वाली बात यहां करेंगे हां बीटा trend का according answer का आएगा mn's highest यही lowest पर एक बार चेक कर लेते हैं कि CR plus इन में से निकाना difficult है कि नहीं तो what is the titanium plus configuration तो scandium के बाद आता है titanium 3s2, 3d2 यह बन गया 3d1 sorry 3s1 so it is 3d2, 3s1 यह बता हो scandium, titanium, vanidium 3s2, 3d3 तो outermost एक निकाल लिया क्या बचेगा 3d3 3s क्यों आएगा भाईया 4s आएगा बता हो 4s इसका बता हो CR positive का सर्थ CR आप जानते हैं कि 3d5 4s1 होता है एक निकाल लिया उसको 3d5 बचेगा इसमें 3d5 4s1 बचेगा तो इन सभी की इन सभी की आपसे पूचा है what is the आने से energy order बताईए इसके लिए 2nd हो जाएगी इनके लिए 1st हो जाएगी समझे मारा 2nd 1st का मतलब क्या बताईए 2nd पूचा है तो trend के साबसे बताईए trend तो मुझे बता रहे है कि सबसे highest हैएगा MN plus का then CR plus का then V positive का then say titanium positive का और यह हमारा अंसर हो जाएगा लेगिन यह कोड़ एक बार तर half field को होए है यह रा सर और आपको सिखा रख है कि half field के enthalpy जादा हो जाती है अपनी neighbor वाले से just अपने आगे वाले को बीट करता है हो तो इसके energy इससे पीछे होगी trend के साब से लेगिन value के साब से यह आगे चला जाएगा because of exception case of half field configuration more stable configuration तो यह answer expected था लेगिन हाँ कुछ हम change करेंगे तो answer का आजाएगा CR सबसे रादा then MN then V positive then Ti मुतलब CR means chromium सबसे आगे आजाएगा then manganese then vidium then Ti option C will be answer और हमें समझा रहा था आपको इसलिए समय लगा रहा है अतरवाइस अगर आपको चीज़े पहले से पहता है तो आप चीज़े पहले से पहता है तो आप चीज़े आगे बढ़ सकते है बच्चे तो आपको इसलिए निकाल लोगी ठीक है 70th question बचो again same question which of the following oxide is not expected to react with sodium hydroxide इन में से कौन से oxide है जो NA है उच के साथ reaction नहीं करेगी बची नोच बेस है तो बेस के साथ reaction कौन नहीं करेगा जो खुद बेस होगा बची नोच बेस है तो उसके साथ reaction कौन नहीं करेगा सर अचीड तो कर लेगा सर एमफोटेरिक भी कर लेगा सर उसको दोन से reaction करते हैं पर अगर जो खुद बेस है सर वो किसी बेस के साथ reaction नहीं करेगा सर तो NA होज के साथ विद बेस नो reaction सर common sense तो इन में से निकाल लोग की कौन सा basic है या कौन सा basic oxide है सर berylion जानाब अली में तो एमफोटेरिक है नहीं चाहिए boron boronis non metal boronis non metal boronis non metal boronis non metal और boron to oxide का हो जाएगा it is acidic oxide non metal कि oxides acidic होती है कोई । नहीं उस में तो calcium calcium metal है सर और metal प्लस 2 के अंदर है metal प्लस 2 में है तो basic हो सकता है क्या calcium जानाब याली में कहीं आ रहा है, कहीं नहीं आ रहा है, यह purely metal oxide है, मतलब it is purely basic oxide silicon, silicon is non-metal, तो SiO2 is acidic oxide, non-metall oxides acidic होती है, except neutral, NO, CO, N2O, तो वो तो अलग से हम याद करील चुके है तो answer क्या हो जाएगा, not expected to react, जो base होगा, वो reaction नहीं करेगा, base के साथ, तो मुझे base शाटना था, answer हो जायाएगा, option C, because बाकी ACD camphoteric है, जो reaction कर लेंगे with NUH, तो आप देख़ा है, question हो ही था, पर question गुमा के बुछ लिया, same question गुमा के बुछ लिया, आपसे, among the elements with the following configuration, which one of them have the highest ionation energy, इसके energy सबसे ज्यादा पाई जाएगी, तो एक काम करते हैं, इन सभी configuration से, उन element को पहचान लेते हैं, फिर answer आजाएगा, यह कौन सा element है सर, neon 10, 11, 12, 13, सरे तो aluminum हो जाएगा, neon 10, 11, 12, 13, 14, 15, सरे तो third plate का 15th group में आएगा, that is phosphorus, यह क्या है silicon, यह क्या है, सरे तो fourth plate का element है, डरो मत फिर भी बताओ क्या होगा, outermost P3 आ रहा है, P3 का बाता है, group 15 में आएगा अपने पास, group 15 element है, तो nitrogen, phosphorus, phosphorus, arsenic, phosphorus क्या हो जाएगा, 3P3, arsenic क्या हो जाएगा, 4P3, it is arsenic, आपने element अराम से निकाले, कि हाँ भी, table में element कहां खाते है, एक काम कीजिए, फटा फटा फटीन element के table में बिचा लीजी, तर पहले आएगा अपने पास aluminum, आगा आएगा silicon, फिर आएगा phosphorus, और phosphorus की नीचे माला, एक्जाम में आपको बेटा सोच नहीं से, that is my key point here, वाणना सीधा बोलता, अंसर ही या आगे वड़ो, हर बच्चा बेटा शुरुआत हीं से करता है, अब आप बताओ, trend क्या होता है, energy का करती है, increase करती है, down the group, energy का करती है, decrease करती है, trend भी आदे, table आपने बिचा लिय चार इलिमेंट का, तो इसके according, phosphorus highest energy लेना होना चाहिए, और phosphorus arsenic में again phosphorus highest है, वेगोस उपर है वो, तो अंसर क्या हो चाहिए, phosphorus वाला, option 2 will have the highest ionation energy, और जायर सी बात है, half field ही भी है, support भी कर रहा है उस बात को, वो और issue वाली बात भी नहीं है, check कर लीजिया, done, next, among the following element, calcium, magnesium, phosphorus and chlorine, the order of increasing atomic radius, अब इसको सवाल कैसे करेंगे, जब भी element आपके सामने है, उनको आप हमेशा उस table में बिचा लीजिए, किनके लोकेशन खाँपे हैं, कौन से group, कौन से परेड़ में आपके, फटावट से, और लगा के निकाल सकेंगे, calcium, magnesium, 2nd group के element है, phosphorus group 15 के element है, chlorine group 17 के element है, चलिए, so beryllium, manganese, calcium, to magnesium, के बाद आता है, aluminium, वो नहीं given है, फिर आएगा silicon नहीं given है, फिर आएगा phosphorus given है, फिर आएगा sulfur नहीं given है, फिर आएगा chlorine given है, magnesium के आगे आता है calcium ये इनकी location है बीच वाल element given नहीं है इसलिए मैंने काटा मार दिया अब आप से पूछे atomic size atomic size का उटर बता ही मुझे along the period atomic size along the period atomic size या atomic radius decrease करता है along the group because of increasing shell, shell बढ़ने से atomic size बढ़ जाता है तो सबसे अधिक atomic size किसका होगा सर सर यहां से यहां जाने पर trend क्या आएगा magnesium जादा है phosphorus से, then chlorine से ये order तो आगया सर और इन दोनों में जादा कोन होगा सर, calcium जादा होगा तो answer आपके सामने आ चुका है camg-pcl camg-pcl option A ठीक है, कर पारे हो easy question है, next ये सवाल आपके लिए है आप समझी होंगे क्यों, question repeat हो रख है 2 से 10 के अंदर ये सवाल देख लेते हैंगे, आजाईए among the following represent the correct order of increasing electron gain enthalpy electron gain enthalpy की आप से बात की गई है यानि की electron affinity का order पूछ है electron affinity की मतलब चाहत electron खाने की चाहत, अब electron खाने की चाहत कैसे पता करेंगे, उस reaction की enthalpy निकालेंगे जितनी ज्यादा enthalpy की value negative होगी वह reaction favorable होगी उस reaction में electron खाना favor किया जाएगा और example आप कहते हैं कि कोई element है sir E उसके electron खाने की tendency काफी जाद है तो मैंने कैसे पता के तुने सब मैंने reaction करवाई उसको electron खिलाया और काफी जादा मात्रा में मुझे enthalpy मिली negative मतलब reaction is highly exothermic तो ये reaction की value negative क्या बता रही है कि process exothermic है reaction exothermic है मतलब बहुत जादा tendency है इस element की खाने की और E minus बनाने की because E minus stable है बजाए E के तो हम value चेक करते हैं बटा affinity बताने के लिए अब आप कहोगे sir मुझे उसे बड़ा प्यार करता हूँ मैं उससे पर उससे कितना प्यार करता हूँ quantify कीजिए अब बहुत करता हूँ sir आपको नहीं बता अरे तुम मुझे बताओ quantify कीजिए वैसी तो metals के साथ है ये metals बोल देते हैं कि मेरी affinity काफी जादा है आप मुझे बता है quantify नि कर सकते हूँ आप बस सोच के खतम कर देते हैं हाँ sir ऐसे ऐसा होता है quantify कीजिए चीजों के बताओ at least साभने वालों को जाके बताओ और आपको उसका जवाब मिल जाएगा फिर आप दुबारा पड़ाय में ध्यान देलेंगे तो E plus electron for E minus enthalpy जाद होगी तो value भी काफ मलब affinity जाद होगी तो value भी काफी highly negative हो जाएगी concept सिखा दिया आप स्वाल पे आजाएगे पूरे table के अंदर highest electron affinity chlorine की होती है किसकी chlorine की group 17 वाली element है they are highly electronegative तो वैसे electrons खाना चाहते हैं ठीक है कुछ element given है sir oxygen, sulfur chlorine chlorine सर यहां से यहां जाने पे electron affinity बढ़ती है और यहां से यहां जाने पे electron affinity घड़ती है according to trend, trend के हिसाब से जहान दीजेगा आव third predict element की जो affinity है वह second value उसे जादा होती है trend को छोड़ दीजे, trend तो general trend होता है वो तो third predict value element की जो tendency है affinity है वह जादा होती है बजाए second के because of size auction ने खाए electron बना O- ठीक है, reaction अच्छी है काफी च्छी affinity रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है sulfur ने खाए electron बनेगा S- जादा favorable है because sulfur बेर minus मतलब बड़े item बेर minus charge है अगर बड़े item बेर minus charge है से disperse हो सकता है, फैल सकता है ताकि electron, electron repulsions minimize हो सके because auction के पास पहले से electrons है sulfur के पास पहले से electrons है आप एक electron extra दे रहा हूँ तो वो extra electron क्या करेगा पहले से मोजूद electrons के बीच में अपने पास repulsion स्टार्ट कर देगा तो चुकि size अगर बड़ा रहेगा तो वो repulsion minimize हो जाएगी because charge फैल जाएगा पास छोटा रहेगा, तो परिशानी start हो जाएगी इसलिए मैंने कहा chlorine has the highest affinity वहना मैं क्या बोलता, fluorine बढ़ ये पंगा पढ़ जाता है तो answer कहा जाएगा sir, chlorine highest है then, then to fluorine है sir, then sulfur, then oxygen ठीक है? चेकर लिजे chlorine, fluorine, sulfur, oxygen clear है then concept plus answer, next question ये सवाल J.E. means का है? ये सवाल J.E. means का है? और तुकि नीट में repeat हुआ है तो try करते है, इसको solve करने के लिए ऐसे होते है, J.E. में से कुछ असान सवाल नीट में आलाते है What is the value of electron gain enthalpy of sodium positive if first enthalpy of Na is 5.1 इसकी बढ़, electron gain enthalpy पूछी है, हम उसे की बात कर रहे थे तो सर, Na positive की electron gain enthalpy पर कैसे निकालेंगे सर? इसो खिलाव electron, बनेगा Na याद आगया सर तो इसकी value पूछी गई है Na positive की पूछी है Na की नहीं पूछी है Na positive की electron खाने की tendency कितनी है और मुझे दिया है first enthalpy first energy energy of Na Na की energy energy का मतलब क्या होगा? कि उसका outer most में से एक electron निकाल लिया और इस process के अंदर कितने energy मुझे चाहिए होगी 5.1 EV चाहिए होगी तो यह reaction करवान है मेरा 5.1 EV खट हो रही है तो मुझे पूछा गया है, इस reaction के अंदर enthalpy क्या होगी? मैं काओंगा answer आ चुका है, answer is minus 5.1 EV आप बोलेंगे sir कैसे? इस मेर्स में फर्क क्या है? उल्टा कर दीजिए reaction को उल्टा कर देंगे तो value आ जाएगी reaction को उल्टा करने से enthalpy के sign chain होजाता है और कुछ नहीं होता अगर A से B के enthalpy 10 Joule है, तो B से A के enthalpy minus 10 Joule हो जाएगी direction will reverse यह हमारा अंसर है, बस इस सवाल में पत्ता होना चाहिए आपको reactions कैसे लिखते हैं आपने संधल्पी वाले के लिए और एक्टर एफिनिटी वाले के लिए इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि trend मत याद करो, ऊपर से मत पढ़के जाओ सवाल का अच्छे से पढ़के जाओ concept सीखके जाओ अगर सवाल आएगा, एक्टर एफिनिटी पे तो आपको reaction लिखने आनी चाहिए, कि यह मतलब है, एक्टर एफिनिटी का कि एक्टर खाने की शमता है की नहीं कैसे पता करेंगे, एक्टर खिलाएंगे आपको बात हमेशा आद रहेगी और आप ऐसे कोशन जो टिप टफ कोशन होते हैं उनको आप अराम सैंडल कर सकते हों आप तो एक हैर इजी कोशन मन चुक है जब आया होगा तो अप टफ हो गई ठीक हैं, पढ़ाएं नहीं गया होगा बच्चे को, हो सकते हैं से कशन मुझे, जब शाइब चऴएं ऐस पर चारज क लाज कर नहीं किस पर charge कम है इस पर charge कम है तो size किस के दादा होगा sir आपने अभी सिखाया था अगर ISO electronic है तो जितना ज़्यादा positive charge उतना size कम हो जाएगा तो size का order तो sir यह होगा पर इस सवाल पड़के देखे आप smaller the positive charge on the cut time smaller the ionic radius charge कम है charge मातल प्लस 1 है charge small है plus वाला तो size बढ़ा नहीं हो जाएगा हाँ sir माइनस का charge बढ़ा होना ची size बढ़ जाएगा option D देखिया amongst ISO electronic species greater the charge negative charge on the ionic larger will be the size बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है तो negative charge इतना ज़्यादा होगा size उतना बढ़ा होगा again सवाल वही है पर घुमा के पूछ लिया गया बच्चो next question आप से पूछा है कौन सा order सही है radius का बच्चो कुछ सवाल की है न बता ही फटावट से मुझे आप H minus H positive H मैंने का H है H plus तो H plus कम हो जाएगा H से sir और H minus जादा हो जाएगा sir negative charge आएगा size बढ़ जाएगा parent atom के मुकाबले positive charge आएगा size कम हो जाएगा parent atom के मुकाबले तो यह order होना चाहिए तो यहाँ तो कुछ और है तो गल पर जो भी है second पर आजाएगा O2 minus F minus Na positive तिनों कितनों ISO electronic species हैं अगर तिनों ISO electronic है तो जितना जाद negative charge उतना जाद size बिल्कुल सही गी वैने sir मुझे सही पूछा गया है हाँ question खतम होगा next beryllium plus 2 is ISO electronic with which of the following beryllium plus 2 में कितने electrons हैं चेक कर लीज़े फटावर से hydrogen helium lithium beryllium beryllium फूर्थ नंबर में बेटापनी पास आता है इसके पास होते हैं 4 electron तो 2 निकाल लोगे तो बचेंगे 2 electron ह प्लस के पास कुछ भी नहीं है hydrogen helium लीथियम लीथियम में बस तीन होते हैं एक निकाल लिया बचेंगे 2 electron na positive 10 electron mg plus 2 10 electron मुझे पूछा ISO electronic गयाने के बराबर इसके पास भी 2 है sir लीथियम प्लस के पास भी 2 हैं option B कैसे सवाल करवाना चाहिए मुझे सोचेगा विचारेगा next question A.P.M.T. 2014 का सवाल बचेंगे अपने पास acidic strength acidity of diprotic acid in aqueous solution बचेंगे increases in the order कुछ आपके पास diprotic acid given acidic strength पूछेंगे बड़ा असान सवाल है sir down the group move करने पर on moving down the group acidic strength increases कैसे sir यादा रहो आपको कैसे आप देखिए आप से बूछ हूँ मैं HCl HF HI HBR इनका acidic strength बताईए तो आप फटाक से बूलेंगे HI ज्यादा अच्छा acid है then HBR then HCL then HF यह order होता है हाँ sir क्यों because HI बहुत जल्दी से H plus loose कर सकता है और बनाएगा I minus यह बनाएगा BR minus यह बनाएगा CL minus और यह बनाएगा F minus जितना जादा stable आपका anion होगा जितना जादा stable आपका anion होगा उतना strong रहा होगा stability of anion is proportional to the acidic strength of the given acid तो इसको माँ देखो इसका बनेवा anion को देखो क्या I minus stable है हाँ जितना बड़ा size of iron उस पे वो charge उतना जादा stable रहेगा आप सिखाए भी तब जस अब पहला आपको मैंने तो जितना जादा size है बच्चो उस पे negative charge क्या करेगा फैल जाएगा stimulus हो जाएगा charge size छोटा है तो negative charge क्या करेगा repulsion start कर देगा तो अगर negative charge आप check कर रहे है उसकी stability को चेक कर रहे है तो check कीजएगा size of the iron जितना बड़ा size रहेगा atom की size रहेगा उतना जादा negative charge उसको stabilize कर पाएगा I-minus stable है तो जल्दी CH को निकाल देगा और I-minus में आ जाएगा जल्दी निकाल देगा मतलब strong acid है इसका मतलब on moving down the group acidic strength बढ़ती है in organic acids के लिए question खतम हुआ ये कौन से group के element है sir group 16 के element है oxygen, sulfur, selenium, selenium, tellurium so tellurium जादा रहेगा then selenium, then selenium, option A चलिए done concept सिखा दिए example के साथ बाकी आपको पता है अगला सवाल 80th question reason of lengthonoid contraction is lengthonoid contraction कहा होता है sir जहाँ पे zirconium और halfnium का साथ बराबर हो जाता है sir lengthonoids 58 से start होते 71 तक जाते है sir cerium से lutetium तक 4F orbitals में electron आने शुरुवात हो जाते हैं जिसके वज़े से 4F की shielding poor होते है imperfect shielding होते है जिसके वज़े साइस contract कर जाता है तो negligible screening of F electrons or orbitals हाँ sir बाकी तो फालते हो बाते लिए की है screening वातलब होते है shielding effect shielding बोलीजे या screening बोलीजे बच्चा किसकी F orbital की सबसे बहतरिन shielding होती S की then P then D then F S और P की अच्छे माने आते है D की poor F की very poor जिसके कारण आपका contraction यहाँ पे आता है और along the पूरा that group along that group पूरा size आपका decrease करता चला आता है along the length nodes also उसका परभाव पढ़ता है 4D, 5D में कि 4D, 5D के सबी atomic size बराबर हो जाता है तो यह सब बाते पढ़िऊंगे आपने दश पिशी से आरगन यह सवाल खुदी करेंगा क्यूं? पता आपको क्यूं? सेम सवाल हम कर चोके हैं atomic structure में सेम सवाल हम कर चोके हैं atomic structure में same question configuration देखने के बाद booklet वाले question को हर topic में डाल देते हैं कि यह सवाल atomic के अंदर भी आ सकता है यह सवाल इसके अंदर भी आ सकता है इसको मैं अल्यड़ी करा चूक है atomic के अंदर अब दुबार इसका प्राय कर सकते हैं because of anthonoid contraction क्या होगा? बतना किसका size बराबर होगा मैं बताओं कि बता दोगे सर बताई दीजिए अभी आवने बताई दिये वैसे जर कोने माफनियम पूरा 3D series पूरी 4D series पूरी 5D series याने कि पूरा deep block क्या धोना चाहिए पूरा deep block यह निकि से class 12 में पूरा deep block क्या पढ़ेंगे नहीं बीटा 11 में हम पढ़ाते हैं पूरी टेबल के अंदर पूरा deep block at least element तो याद होने चाहिए class 12 में क्या पढ़ेंगे? properties पढ़ेंगे बच्चों वहाँ तो वहाँ तो नहीं टेबल याद करने बढ़ेंगे table और बाकी features तो यहाँ पढ़ेंगे न बहाँ तो element और compounds की properties पढ़ेंगे आगे सब गे next question देख ध्यान से आप the formation of the oxide ion O2- from oxygen atom requires first an exothermic reaction and then endothermic reaction बढ़ा चो सवाल है यह must सवाल है oxygen ने खाए electron बना O- क्या reaction favorable है? हाँ favorable है sir because enthalpy काफे negative है मतलब reaction favor कर रहे है second reaction O- ने खाया electron बना O2- अब reaction favorable नहीं है अभी तुछ सिखाया था electron affinity first electron affinity is of oxygen is negative मतलब काफी जाद़ tendency है second affinity is very very poor किसी बेलिमेंट के लिए क्यों sir? बाई O ने खाया electron बना O- तो यहाँ तो मजा आ रहे है इसको जैसी O- बना उसको मैंने बोला एक और खालो तुम तो कहरे थे खाओगे खाओगे आप परिशान हो गया यह क्यों sir? because O- वैसिब स्टेबल नहीं है size कम है negative charge आ चुक है आप कहरे है कि एक और negative charge आएगा आपके उपर नहीं भाया अब नहीं आने वाला जब अदुस्ती लाया जाएगा मतब reaction will be endothermite second reaction favorable नहीं है उसको favorable कराया जा रहा है energy दे के process करवाया जा रहा है reaction is not favorable second affinity of any element is positive because एक electron खाने के बाद second electron के चाहत किसी के पास नहीं है खाने के ठीक है ये वाले बात हमेशा ध्यांगना basic notes का सवाल लगे अब ऐसा क्यों? because of stability of the oxide small size oxygen का उस पने निगटेशाज पहले से आचुक है एक और आने की बात हो रही है जो कि favorable बिलकुल नहीं होगा तो चलिए the process of formation of O2- in gas phase is unfavorable ठीक है बता दिया एसा क्यों होता है अब वो कह रहे है मिटा अब वो कह रहे है कि O2- का configuration तो neon जैसा है noble gas configuration है अब आप बोलको हाँ सर्ण noble gas वाला configuration है तो ये तो जल्दी बनना चाहिए पर कहां बन रहे है reaction देखो favorable नहीं है because forget configuration वहाँ जिन्दा रहेगा तो तो कुछ करेंगे न वहाँ तक फोचेंगे तो तो configuration की बात करेंगे O2- में दिक्कत क्या है कि O2- का formation फेवरेबल नहीं है because उसका size बड़ा छोटा है और electronic electron repulsion किसी भी बड़ी चीज को overcome कर देता है small size के अंदर मज़ा आ रहे मुझे पाता है configuration का मज़ा है अपना मज़ा है configuration का लेगिन electron electron repulsion एक बड़ा factor बन जाता है अगर atom का size छोड़ा रहेगा तो I hope it is very very clear auction is more electron negative तो उसे मुझे क्या मतलब addition of electron in oxygen result in larger size size बढ़ जाता है हाँ तुस्से हम क्या करेंगे size बढ़ेगा तो repulsion भी तो बढ़ रही है electron repulsion outweighs overcome the stability gained by yes ये अच्छी बात कहीं ने इसने कि noble gas confection तो है लेगिन electron repulsion के बार में क्या कहोगे और ये मैं नहीं कह रहा है तो data बता रहा आपका data खुद ही कह रहा है कि second step favorable नहीं है because second electron के addition हमको कर्माने के लिए energy देनी पढ़ रही है next question what is the correct order of increasing energy of the listed orbitals in the atoms of titanium titanium काप से बटा orbitals की energy का order बोच है scandium के बाद आता है titanium 3D2 4S2 इससे पहले आपके बास neon, argon पुरा भढ़ लीजिया argon का last element that is last electron कहाँ हैगा 3P में आएगा so 3P then 4S then 3D sir इनका energy का order पूछ है तो लगा लो n प्लस L rule n प्लस L is 5 n प्लस L 4 n प्लस L 3 और 1 4 so 3D का जादा energy है sir इन दोने में बताई अगर n प्लस L प्लस L ब्लाबर आएगा तो जिसका n चोटा उसके energy काम हो जाती है सब सिखा चुका हूँ atomic के अंदर जाके देख लीजिएगा वीडियो भईया अरे उल्टा काहे कर दिया जिसका n चोटा उसके energy काम हो जाएगी तो सब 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 से कम energy हो जाएगी 3P की 4S की 3D की तो अभी ट्रों बरे आते है तो जो उनको पता है वो भी पूछा आगे बटा और 3D सब से आगे हो जाएगा क्या पूछा आपसे increasing energies increasing के तब सब से पहले कौन सा आएगा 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 बढ़ते हो करम में 3D लास्ट में आएगा से अपने पास 4S नहीं आएगा 3D आएगा 3P 3D 3S 4S 3P ठीक है भाई या 3D आ रहे है 4S आना चाहिए नहीं आ रहे 3D आ रहे है 4S 3P 3S option 2 आ जाएगा प्यारा सवाल है याँ energy quarter बता दीजा ठीक है असान साब आ ले बिसिकली next question देखे बटा बटसी बच्चो कर लोगे try करे आएगे does not agree कौन सी वाली बात गलत है arrangement के साब से aluminum plus 3 mg plus 2 na plus f minus हो गा है आप पूछ है increasing ionic size बता है बेकुस ion तो होना चाहिए तो मैंने का ये सभी कैसे भी आपस में isoelectronic species है नेगरीव चार्ज है फिपलस highly plus तो पहले वाला है true है sir हमें कहना गलत कौन सा है does not agree कौन सा गलत है वो चाहट नहीं ये साही है पहले वाल के second बताईए increasing first ionic enthalpy oxygen nitrogen carbon boron चेक कर दिए फटा बटसे second प्रेट के element है boron carbon nitrogen oxygen यहां से यहां जाने पे nitrogen energy बढ़ती है लेकिन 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 half filled हाँ nitrogen is half filled और half filled अपने आगे वाले को बीट कर देता है बताई ताभी answer क्या हो जाएगा answer will be nitrogen then oxygen then carbon then boron इन चारों में ये answer हो जाएगा अगर half filled है fully filled है तो उसकी energy जाद हो जाते है किससे जाद हो जाती है just अपने पडोशे से just अपने पडोशे से NOCS आना चाहिए गल्त आ रहे है सर गल्त मतलब यह हमारा answer है बाकि यह तो basic निकाल लो गया बाकि निकाल लो गया ठीक है does not agree पूछे आप से तो order does not agree with the variation increasing first energy energy बच्चों तो यह गल्त है energy वाला और चेक कर लीजिए आप कुछ और गल्त है क्या size पूछा है size तो ठीक है सरी है यह भी true है इसके में देख लिए तक बार fluorine, chlorine, bromine iodine क्या पूछा है increasing electron gain enthalpy यह भी गल्त है सर chlorine आगे होना चाहिए यह भी गल्त है सर मतलब इसका अंसर क्या हो जाएगा option B and option C हमसे पूछा does not agree with the variation of property बच्चों आपको सिखाया था chlorine की जादा electron affinity होते है बजाए chlorine की बच्चों तो इसका answer क्या होगा इसका options के अंदर बच्चों इसका सवाल था कि पहला option A and B second option A, B and C ऐसे इसका given था तो इसका answer क्या का हो जाएगा B भी गल्त है property वाली जो given है C भी गल्त है बच्चा property अपने पास यहाँ पूछे electron gain enthalpy तो सबसे जादा कौन से हो जाएगी chlorine की रहेगी ना कि fluorine गल्त है और यहाँ पूछेता आप से increasing first बड़ा प्यार सवाल है बड़ा basic सवाल है बच्चो करके मजा आ गया the element Z बराबर 114 great has been discovered recently it will belong to which of the following family group बड़ा ही माचेदार सवाल है very very important वो कह रहे 114 पर जो element आता है उसका group बताईए उसका प्रेड बताईए उसका block बताईए बच्चे को 30 तक याद होता नहीं है अराम से बतादेंगे बड़े प्यार से बतादेंगे बहुत ही प्यार से कैसे बताएंगे सरा बहुत ही प्यार से answer आ जाए इसका कैसे आए इसका जो ज्यान से आग अगर Z आपका 104 से लेके 118 तक है न जल्दी बता, जल्दी बता, जल्दी, जल्दी क्या होते बिटा, लास्ट के दो डिजिट, लास्ट टू डिजिट, कोशन खतम, गुरूप नंबर, अच्छा, अब साही बात तो नहीं बताओंगे आपे, सारी बात नहीं बताने वाला बढ़ा, काम की बात बता दूँगा सारी बात नहीं बताऊँगा सवाल बन जाएगा लास्ट टू डिजिट ग्रूप नंबर दिखाएगा अगर आपका element एक सो चार्ज से एक सो अठारा के बीच में है तो अगर मेरा element 104 है, यह फोर्थ ग्रूप का element है अच्छा अगर मेरा element 110 पे है, तो यह 10th group का element है ग्रूप अठारा तक होते हैं, पता दो होगा अगर अगर 114 का element है, तो 14th group का element है, कार्बन फैमिली कार्बन फैमिली जिसको आप बोलते हैं अगर 118 पे जो element है, तो 18th group का element है अच्छा सर, 120 पे आगे फिर बताओ आपका logic फेल कर जाएगा ऐसे कैसे, क्या बात कर तो तुम यार अगर 120 पे element है element अगर 18 पे आचुके है 19 पे आएगा इरीज वापस आलिए आते बेटा 1, 2, 3, 18 group हो आगया 18th group उस पिरेड का लास्ट element होता है 18th group मतलब उस पिरेड का लास्ट element है ना वो वापस आओगी 1st group, 2nd, 3rd, 4th, अगली पिरेड के नदर हाँ याद आगया सर, बड़ी बाती है, सोरी गलती सी mistake हो गया आरगन खत्म हुआ, पोटेशम वापस 1st अच्छा, ऐसे उतने हाँ सर, तो अगर, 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 अगर 120 number का को element है, तो 120 number वाल element कौन से group का होगा 18th group का है, 119 वापस 1st पे आएगा, 1st group का होगा 119, 120 वाला 2nd group का element है, सर, मजा आगया देखके सारी बात हो न, बताएए, बहुत बिस्वा बताएए, सारी बात कैसे बतादूँगा, इस एक वीडियो के अंदर आपका सवाल बन जाएगा, आपका सवाल बन जाएगा, सर पूछा है कौन सा होगा, कौन फोटिक्शन का रहेगा, तो मैंने का भाई, group 14 का element है कार्बन फैमिली होगा, कार्बन फैमिली देखो जहां से, कोशन खतम, सवाल कब का है, नीट का सवाल है, अच्छय कोशन है यह वाल है, बड़ आपको काफी अच्छय मैंने आइड़ दे दिये वाई, ठीक है, सर अगर एक्जाम 103 आगया तो, सर, आपका ट्रिक काम ने गए, ट्रिक बिटर कंसेप्ट है, ट्रिक थोड़ी ना होती है 103 आगया सर बताओ कहाएगा, यह तो काम नहीं करेगा सर, अरे मुन्ना, 90 से लेके 103 तक कौन चलता है, कौन कौन कौन, एक्टिनॉइड्स, एक्टिनॉइड्स, पाइफ एफ सीरीज, एफ ब्लोक एलिमेंट है 58 से 71, क्या चलता है, लेंथ अनॉइड, 4F सीरीज, एफ ब्लोक एलिमेंट है, एंड कम्प्लीट एफ ब्लोक, ग्रुप थिरी में आते है, कम्प्लीट और बीच के तो वैसे पता कर लोगा, 50 पे कौन आते, 56 पे कौन आते हैं, 40 पे कौन आते हैं, वो तो वैसे आप निकाल लोगे, बड़ी बात नि पुछी उसमें, दिक्कत तो जहां होते, उसको पता है कि बच्चा कहां फसेगा, हम कैसे बसाने हैं, फुच्चेगा भाईया most acidic, यह मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, कुस तो करो भाईया, मुझे बताओ के समयन कर लिया था, कॉमेंट करके बताओ, यह सवाल बड़ी है, देखो ज्यान से फटावर से देगे था, atomic radius बताओ group 13 का, फेमस सवाल है, group 13 के दो सवाल आते है, एक atomic size का, एक आनेशे enthalpy का because यहाँ issue है, कुछ exception है, उनसर आयागा यहाँ से पका, group 13 का सर, तो सर दिक्कत क्या है सर, down the group जाएंगे, atomic size increase कर जायाएगा, boron, aluminium, gallium, indium, thallium, expected order क्या होना चाहिए, expected order क्या होना चाहिए, thallium जादा, then indium, then gallium, then aluminium, this is the expected order of atom, from credious, लेकिन, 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 अगर यह answer होता, तो सवाल पूछा नहीं आता, आपसे, gallium का size, aluminium से कम हो जाता है, because gallium और aluminium की बीच में, पूरी एक 3D series आती है, और 3D series में, D में electron भरा गया है, और D की shielding पूर होती है, चुकि D की shielding पूर है, है, तो size contract कर जाएगा, तो gallium का size, 2-5 picometer कम पाया जाता है, aluminium से, जबकि ज़्यादा होना चाहाता है, because वो अगली period में आता है, लेकिन, D block contraction उसको बोलते है, because gallium 31 पे आता है, उससे पहले पूरा 3D series खतम हो चुकिया, और D का shielding पूर है, D का screening effect पूर है, तो size कम हो जाता है, expected से भी कम हो जाता है, इसलिए answer में variation आएगा बच्चो, answer क्या है, फिर thallium, indium, aluminium आ जाएगा, फिर gallium, फिर, मैंने क्यों लिखा सार ये वाली बात, क्योंकि आपको एक्साम में आद आजाएगे, कि sirne ने कुछ switch किया था, आपको याद आजाएगा ये वाली बात, तो इसका ये answer perfect है, thallium, indium, aluminium, thallium, indium, aluminium, thallium, thallium, indium, aluminium, थालियो, ठीक है बच्चो, सार्टम समझा भी रहा हो ना, ट्राय कर रहा हो कि आपको थोड़ा सा, अधर्वास आप जानते हैं, इनोगन केमिस्ट्री में बहुत सारी बात हैं, तो नहीं होती है, बताने के लाइक, लेकिन फिर भी, कोशिच करता हूँ, कोशिच बात हैं आपको समझा सको मैं, कौन सा इसमें से, एमफोटरिक ऑक्साइड है, है फिर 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 फि Increasing order of first ionization enthalpy, second group, second period के element given है, lithium से लेके neon तक, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Trend क्या है, सर यहां से यहां जाने पर, ionization energy बढ़ती है, यह general trend है, general trend आपके सामने मैंने बता दिया, तो neon का highest होना चाहिए, इसका least होना चाहिए, सर आपमें कहाता के, half filled, fully filled वाला concept भी होता है, beryllium 2s2, fully filled, nitrogen 2p3, half filled, और neon तो fully filled है, आगे रहेगा, वैसे भी आगे वैसे भी आगे रहेगा वो, कोई doubt ही नहीं है, सर आपमें कहाता के, जो fully filled होते हैं, जो half filled होते हैं, वो अपने just आगे वालों को beat करते हैं, अपने just आगे वालों को beat करते हैं, बाकी order as it is लगा दीजिए, बीना किसी दुख दर्द के, बीना किसी दिमाग लाए, अपने just आगे वालों को beat करते हैं, energy energy के value के अंदर, फ्लोरीन के बाद नहीं हो, लास्ट में neon तो ही, बेटा होते हैं, नियोन का तो जादा रहेगा उसको लगा लो, उसको नियोन समिझ गे, नियोन के बाद फ्लोरीन, फिर N, नियोन FN, नियोन FN, फिर OCBE, OCBE, OC, ठीक है बच्चों, चलिए, हो जाएगा, 4D, 5F, 5F and 6P orbitals, energy पूछिए, लगा दी जगे, N plus L rule कर लीजेगा, तवाल है, atomic का, हाँ भई, बताओ क्या बताने, सर पूछा है, ने, अरे यार, अब इतक 10 सवाल आ चुके है, नीचर वाले पे, पहले बताया था है, मैंने सवाल पक्का बूछेगा, N2 क्या है, सर इट इस laughing gas, इट इस, इट इस, इट इस, इट इस, इट इस neutral, aluminium, जनाबी-अली, amphoteric, sodium, basic, chlorine, chlorine, non-metal है, non-metal है, तो इट इस, acidic, matching निकाल लीजेगा, यह सवाल कहां से आगया, सर, naming सिखाते हैं आपको, जेड बराबर 100 से उपर वालों की हम नाम करते हैं, क्यों से नाम क्यों करते हैं? बेटा, जब रशिया और यूएस में लड़ाई माच रही थी, जब जब जगडा हो रहा था, तो उस टेम पे element discover भी केज आ रहे थे हैं, चुकि जब element discover हो रहे हैं, तो उस देश के scientist क्या कह रहे थे कि, चुकि हमने discover किया है, तो उसका नाम हमारे scientist के उपर होना चाहिए, Mandilevium, Laurentium, हाँ, हमने discover किया भाया, तो हमारे scientist का नाम आएगा, तो एक आउपेसी नाम की संस्था है, उस आउपेसी नाम की संस्था ने बोला, कि ठीक है, time being, हम इनका नाम आउपेसी वाला रख देते हैं, temporary नाम जो होता है, जब ही discover अच्छे से हो जाएंगे, इनकी properties justify हो जाएंगे, फिर आपका जो नाम है, Einsteinium, Laurentium, उस सब रखना आप चालू कर दीजएगा, और हमारे बच्चे को confuse मत करो, हमारे बच्चे, इंडिया वाले प्यारे बच्चे हैं, कोई दिक्कत वाले बात नहीं है, हाला कि आउपेसी इंडिया वाला नहीं है, वो भार का संस्तान है, लेगिन उस समझता है इंडिया वाले बच्चे हो, कि इंडिया वाले बच्चे, इसलिए अभी सवाल कैसे करने है तो दिमाग लाना पड़ेगा याद करना पड़ेगा मैं अक्सा कहता हूँ कि 101 से लेके 110 तक आयू पेसे भी याद रखो और उन सेंटिस्ट को भी याद रखो उनके नाम और मैं हमेशा से कहते हूँ यह वाली बात को हमेशा परकूस मेंडिलीवियुम लोरेंशिम यह काफी इंपोर्टन नेम है 103 पर कोन आता है लोरेंशिम आता है अपने पास अब यह बात नहीं पता होगी तो आप कोई सवाल आप से नहीं बनेगा अलग कि अब यह तक इस सवाल यह की बार आये है कि नाम भी पूछा है और आपको पहले 10 element के नाम याद होने ही चाहिए सेंटिस्ट के भी और आउपसी के तो आपको वैसे ब्यादर रहते हैं उनके दिक्केत नहीं होती है ति असवाल बिल्कुल इसी बेस्ट पे है लोरेंशम किस पे आएगा 103 पे आएगा सर एक्टिनोईड का लास्ट element है 103 का मुझे बताओ आयू पीसी नहिम क्या हो जाएगा सर सर वन के लिए हो जाएगा अन जीरो के लिए हो जाएगा निल पी के लिए ट्राई पीछे लगा देंगे एम मैच्चिंग जाओक कर लिए अन-िल-प्राई एम सेकेंड बाला मैच कर रहा है सर अपने पास बी का 2 बी का 2 मैच कर रहा ह मैच रहा है अपने पास ओर बताएब अन-निल वन-जीरो अन-101 क्या 101 को बोलते हैं में-डिलीवियम क्या 101 को बोलते है मेंडी लीवियम जी हाँ 101 को बोलते है मेंडी लीवियम मेंडी लीव प्रिटेबल तो ये correct है sir ये वाली matching correct है then अन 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 1-1 अन 111 अन निल 106 111 नहीं 111 तो ठीक है दर में stadium ये बेट 110 पे आता है तो ये तो matching गल्थ है option D गल्थ है बेटा आपका तो पूचा है आपसे क्या पूचा है identify the incorrect match हाँ गल्थ पूचा तभी मैं कहूँ मेरे 2 अंसर सही आगे matching तो ये कि गीवन है पूचा सवाल उल्टा है कि आपसे गल्थ matching बताए तो मैंने का ये वाली matching गल्थ है यानि कि D का और नहीं होना चाहिए ये गल्थ matching है और ये हमारा अंसर option A बाकि सारी matching सही जाने वाली है D मे इट इस wrong matching मैंने आपको हिंट दे दी है बाकि आप 10 तक याद कर गी जाएंगे अब सारी ये लिखाने बैठोंगा तो आपको आगया कि 110 मतलब 100 के बाद 110 तक 10 element के नाम भी बता होना चाहिए सेंट सवाले और आई पे से नाम तो ऐसे पता होते इसका बताईए बता दोगे या करा दू CO neutral Beryllium basic M4 Teric Acidic Copper, Fluorine, Silicon, Serium कौन सा क्या होता है सवाल आराम से बनेगा आप से मैं अगर सवाल कराऊंगा इसका मतलब भी तोना है सारा सवाल कराऊंगा आपको जो बड़े असान सवाल है वो तो आप ऐसे कर लो गया हां कर लेंगे साफिर identify the incorrect statement zirconium and hafnium have same size हां ये तो correct है length onide reveal only plus 3 state ये वाली गलत है अब ये ध्यान दिजिए आप क्या जो class gallery के बच्चे उनको ये सवाल अभी नहीं आएगा class भारी वाले के सवाल आना चाहिए जो भारी कर चुके हैं या deep block पढ़ चुके हैं length onide के बच्चों most stable state plus 3 होता है पर length onide plus 3 के अलावा भी plus 4 में serium plus 4 पाया जाता है europium plus 4 plus 2 plus 4 दोनों पाया जाते है तो इसने बोला कि length onide सिर्फ plus 3 दिखाते हैं नहीं नहीं length on plus 3 plus 4 plus 2 तीनों दिखा सकते हैं most stable state irrespective of the configuration is plus 3 for length onide most stable state is plus 3 for length onide पर इसने language क्या है उसकी है only plus 3 reveal करते हैं plus 2 वाली भी तो show करते हैं stable नहीं हो बात अलग है पर show तो करते हैं तो यहीं गल्थ है यहीं मेरा answer है उच्छा गल्थ बताईए ठीक m4 derik कौन सा है सा 10 कतम 10 10 plus 2 plus 4 दोनों में m4 derik होता है जाना आब आली गाया करे सुना, सुना में स्टिन, sn HF, HCL, HVR, HI acidic strength वो होती है, हाँ सही बात है वो गया पहला statement 2 Pies of element increase down the group the bond strength of HF, HI will decrease and acidic strength हाँ बटा, HI का bond weak है जली तूटेगा, HF का bond strong है तूटेगा नहीं, और तूटेगा नहीं H plus भार जाएगा नहीं H plus भार जाएगा नहीं acidic strength काम हो जाएगी दो नहीं बात है, correct है, sir IPC name of element with 119 फिर साल आ गया, 119 का नाम बताओ 1 का an 1 का an n का an नहीं है आप video post कर लिया करो मेरे question कानल से पहले है, कि पहले मैं ट्राय करूँगा मैं तो जल्दी कर रहा हूँगा, basic सवाल है अच्छे पर ध्यान दूँगा, तो आप video post करोगा, sir, मेरा answer यह आएगा, फिर फटावचा कर लो, यह नहीं के सब आप तो भागा आ रहे हूँ अब वो smartness आपके अंतर आनी चाहिए यह बात पहले बता चुका हूँगा आपको इन वीडियो सो कैसे यूज करने है gadolium gd, gadolium 64 नमबर पर आता है f लोक, lengthened element है has a low value of third ionic energy because of third ionic energy उसकी low रहीगी, third पूछा है so gadolium is half filled gadolium 64 पर आएगा बच्छा आपने पास outermost में 4f7 आ जाएगा 4f7 5d फिर 6s याद आ रहे है ns, np n-1d n-2f n अगर 6 है तो यह भी 6 हो जाएगा यह 5d हो जाएगा और यह 4f हो जाएगा यह तरीका होता है electronics भणने का, configuration का सर 64 में यह इसका 1 आ जाएगा सर और यहाँ इसका 2 आ जाएगा सर एक बड़ energy check कर लेते है एक बड़ energy आप check कर लीजी 5d और 6s में 5d और 6s में energy check कर लीजी आप 6s के energy कम है तो उसमें जाएगे 2 electrons D में जाएगे 1 अब ठीक है, 64 नमबर पर आएगा स्टार्ट होगा तो यहाँ कई जरौन खताम हो रही है उस प्रिकार से और अगले पिरेड में अपने पास यह चालू हो रहा है gadolium कुछ ऐसा 64 कुछ याद आ रहे चुकि F block के element है इसको अलक्सी नीशे शो कर देते है इससे बात है ठीक आपको पताऊंगे location बता रहा हूं है अब सावाल पर आज़े इससे पूछे कि 3rd enthalpy बताईगे 3rd enthalpy मैंने ठीक है 3rd का मतलब क्या हो जाएगा 3rd का मतलब हो जाएगा कि इसमें से निकालो एक electron बनेगा GD plus निकालो एक और electron बनेगा GD plus अब निकालेंगे 3rd electron तो बनेगा GD plus 3 यह 1st enthalpy यह 2nd 3rd enthalpy 3rd enthalpy बहुत ज्यादा low है क्यों low है पता नहीं sir अगर 1st निकालेंगे तो GD plus क्या बन जाएगा it is 4F7 5D1 6S1 अगर plus 2 निकाल लेंगे तो क्या बन जाएगा 5D1 4F7 बचेगा अगर एक और निकाल लेंगे तो 4F7 बचेगा ना जो की half field है तो D वाला बोले जल्दी निकालो मुझे फटा वट से निकालो तो low energy यह बहार निकल जाओंगा because 4F7 half field GD plus 3 और half field stable क्यों होता है because of high exchange energy same spin वाले आपस में exchange कर सकते है positions को जिसके वैसे काफी चाद energy release होती है उसको बोलते है exchange energy so it is the perfect answer यह सवाल class GD के बच्चे नहीं कर पाएंगा अभी repeat रे बच्चा कर सकता है इसने पुरे D block पढ़ लिया होगा बड़ा प्यारा सवाल तो प्यारा तो है यह कर लोगे atomic size और यह element अराम से बनेगा order पता है values match कर लिजएगा value match ने करने है आपको बस values के range पता होने चीए range भी नहीं order बस एक 10 picometer है मान लीजिए एक 20 picometer है एक sodium है किसका size 20 वाला होगा 20 होगा 10 होगा value याद नहीं करने है value याद नहीं करने है value याद नहीं करने है ना बड़ा शोटा कोन है आएए फटाबर से दो element given है x and y, x की बेट आपके बास given है 419 y की given है नहीं x की दो एंद हल भी given है first x की 419 है and second first वाली 419, second वाली कितनी है 3069 yeah x and y respectively 419 590 and second enthalpies of x and y are these x की पहले यह थी second वाली कितनी है y की पहले कितनी 590 respectively पीछे वाली इसकी हो जाएग 1145 यह काफी बड़ा jump है यह उतना बड़ा jump नहीं है बड़ा jump का बात है stable configuration को बीट करना होता है उसको पार पार नहीं होता है तो पूछा है कि element कौन कौन सा होगर बताई तो मैंने का पहले first element check कर लीजिया पहले enthalpy चक कर लीजिया पहले में y जाद है पहले में y जाद है अपने बस इसका मतलब क्या होग अपने बस option का given है एक alkaline माली जी एक alkaline माली जी एक alkaline earth metal है किसके enthalpy जाद होने चाहिए सर इसके enthalpy जोकि बढ़ती है जाने पर जाद होने चाहिए first enthalpy नोर्मल सी बाद ठीक है first तो ये देखे idea मिल रहे है कि हाँ वही x और y लेकिन अब order का फर्क हो ये limit पहले वाला period का third period का element हो तो पिरेट से ही में तो हम compare कर पा रहे है अगर period बदल जाएगा तो compare कर सकते है इसलिए उसने second value भी दी आपको x की second value 3069 है वो कह रहे है x और y होना चाहिए x होना चाहिए alkaline metal पहले order देखते होगे y होना चाहिए alkaline earth metal मैं कहा रहा हूँ एक बार second value भी check कर लेते हैं ताकि doubt खतम हो जाए वैसे answer आ चुक है फिर भी doubt खतम रहे फिर वो रेंडम compare हो नहीं पाता तो भी कह रहे है कि अगर इसमें से एक निकालोगे न आप second वाले के लिए आपका बहुत energy देनी पड़ेगी लगबख 3000 के असपास और इसमें second में जल्दी निकल जाएगा 1100 के असपास अब मुझे confirm हो गया alkaline metals में एक निकालोगे noble gas में से निकालना difficult है इसलिए value high है तो मतलब x क्या है? x alkaline है खतम next question फर्स्ट आयनेशन इंतली पेक और बताईए same सवाल कई बार कर चुके देखो जाहन से इसको बोलते है फायदा previous question करने का same सवाल 4 से 5 question हम भी तरह हम कर चुके on the same सवाल इसलिए बोलता हूँ कि previous question करके जाएए इसलिए दिखा भी रहाँ आपको साइस और जादा कम रहता है इसमें 5F भढते हैं और कहां गहे इसमें भढते है 4F तो 4F orbitals are penultimate 5F orbitals have poor shielding effect yes 5F की shielding बहुत poor रहाँ गए 4F और 5F तो बिल्कल बाहरवाल होगे तो shielding poor है उसका भी same बज़े रहेगे lengthenade के लिए थी lengthenade में 4F के shielding poor थी इधर भी Fe है तो यहां भी shielding poor हैगी काफी दूर भी हो चुका है 4F और 5F तो बर पीछे हो चुका है ठीक है तो उसमें जो left से बटा right move करोगी in the actuarine series तो decrease in size is greater size में बहुत ग्राव अटाती है size गिरना का मतला contraction होगा the element expected to be form the largest ion to achieve the noble gas configuration Na plus बनाएगा noble gas आजाएगा O2 minus बनाएगे noble gas आजाएगा F minus बनाएगे noble gas आजाएगा N minus 3 बनाएगा noble gas आजाएगा तभी का noble gas वाला ion आ चुका है आप पूछा है सबसे बड़ा size किसका है आपको पता है इस सभी किसभी negative charge उतना जाएगा size सवाल सेम है सवाल पूछने का तरीका बदल जुका है language change होईए answer नहीं last सवाल आपको नहीं एक और बच्च इसके बाद ISO electronic species कौन-कौन से आपसे पूछा गया है ISO electronic species आपसे पूछे गया है NEET 1223 का सवाल यह सवाल कितने मार आचुक है 5 बार कम से कम अभी तक clear है 700 marks उसी बच्चे का आ रहे है जो previous question को चाट के बैठ है 3-3 बार कर चुक है उसको सवाल बताएंगा उसको पता इसका अंसर क्या है क्यू है कैसे है तो 705 700 plus marks बार है marks ऐसे नहीं आते एक बार भी वाक्यों देख लिए वो भी किसमें दिखा दिये तू 700 plus marks लाने है target है तो पर आपको previous questions को 3-4 बार करना पड़ेगा इस level पर जागे तब वो theme पता लिए वो theme क्या है कि कहां से question बन रहे है theme आपके हाथ में आगी theme मतलब segment अगर आपके हाथ में आ गया कि segment से question ज्यादा बनेंगे तो उस पर आप special focus कर पाएंगे फिर वहाँ साब क्या marks बन जाएंगे last question पूछे आप से type of oxide यह आपको homework है आप मुझे comment करके बता दीजिएगा ठीक है next topic will be chemical bonding जिसके हम चर्चा करेंगे next time पे ठीक है राय कीजिएगा आपके से सवाल बन जाए वाले और जो मैं आपको बताया सारी बात उन पर focus कीजिएगे special ठीक है अगे नहीं बोलता हूँ 700 marks लाने हैं तो प्रविसरे question को कम से कम तीन बार चार्ट मारी है खतम करजे बच्चो एकदम मैं इस typical भास यूज कर रहा हूँ आपको संझाने के लिए topper बच्चे के बेटा previous question रटे होते हैं उसको कहां रखा क्यों आ रखा कितने बार आ रखा है उसको उनका answers उनका concepts एकदम दिवाउं के site होते है फिर पूछता नहीं किसी से किससे important topic बता दीजिए उसको पता है कि इस chapter में से 20 questions तो oxide को पर आ चुके हैं yes or no topper so think like a topper बच्चो सोचना बढ़ेगा आपको उसकी तरह तब जाके आप उसके marks के आसपास कुछ perform कर पाएंगे उससे better perform कर पाएंगे ठीक है इसलिए पूछना बंद करो कि important क्या है पढ़ना और research करना शुरू करो चीजों का साथ बच्चो the basic concept is again your previous question इतना अच्छा आपके PYQ रहेंगे उतना better आप आप करेंगे exam scan ठीक है so next time मेरेते chemical bonding में कर